हेलो एवरिवन, आज हम अतीत में दबे पाउं इस पार्ट का साराश पढ़ रहे हैं लेख कहता है कि हडपा और मोहन जोड़ो दोनों स्थान अभी तक दुनिया के सबसे पुराने नियोजित सहर माने जाते हैं यानि कि जिनें योजना करके बनाया गया था मोहन जोड़ो तामरिकाल के शहरों में सबसे बड़ा था यहां खुदाई में बड़ी तादाद में इमारते, सड़के, धातु पत्थर की मूर्तिया, चाक पर बने चित्रित, भौंडे, मोहरे, साजो सामान और खिलोने आदि मिले हैं हड़पा के जदतर साक्षे रेल लाइन बिछने के दोरान विकास के भेट चड़ गए, जब रेल लाइन ने बिछाई गई तो इन्हें मिट्टी में मिला दिया गया, तोड़फोर इनके साथ कर दी गई, मोहन जोड़ो को सभ्यता का केंद्र माना जाता है यह 200 हेक्टार छेतर में फैला हुआ था, तथा इसकी आबादी लगभग 85 हजार थी, यह नगर छोटे जो टीले थे उन पर आबाद था और यह प्राकरतिक नहीं थे, यनि कि मनुष्य ने इने बनाया था कच्ची पकी एटों से धर्ती की सतय को उचा उठाया गया था, इस सहर की सडकों और गलियों में अब भी घूमा जा सकता है, यहां का सामान अजायब घरों की शोभा बढ़ा रहा है, परंतु शहर वही है इस शहर की गलिया, मकान, चबूत्रे, खेड़की, रसोई, सडके, आदी सुंदर नगर नियोजिन की कहाने कहते हैं, शहर के सबसे उचे चबूत्रे पर बड़ा बौध स्थूप है, परंतु यह मोहन जोड़ो सभ्यता के जेन शेन तीले पर बना हुआ है, जेन शेन यानी उन्हें यहां इशापूर्व के निशान मिले, ततकालिन भारतिये पुरातत्व सर्वेक्षन के महा निदेशक जनरल मार्शल के निदेश पर खुदाई का व्यापक अभियान शुरू हुआ और भारत दुनिया की प्राचीन लेखक सबसे पहले इसी स्थूप पर स्थूप वाले हिस्से को गढ कहा जाता है यानि कि जहां पर स्थूप बना है उसे गढ यानि किला कहा जाताह है दुनिया भर की प्रसिध्ष इमार्तों के खंढ्डर चबूत्रे के पस्चिम में बने उपे हैं पश्चिम दिशा में और इनमें प्रष्याषन चमाठाब आज को भंडारित किया जाता है संभाल का रखा जाता है चबूत्रे के गढ़ और ठीक सामने उच्चवर की बस्ती है उसके पीछे पांच किलोमीटर दूर सिंधु नदी बहती है दक्षीन में तूटे घर कामगार हुगे हैं यानि दक्षीन दिशा में जो मजदूर लोग है उनके घर बने वे हैं इसमें तीनों तरफ साध्मों के कक्ष है एक जो 40-25 फुट चोड़ा और 7 फुट गहरा जो है मार्ग बनाया गया है उसमें साध्मों के कक्ष है इनमें किसी का दर्वाजा दूसरे के सामने नहीं खुलता है और इस कुंड का निर्मान पक्की इंटों से हुआ है I wa papa यहाँ नोनो चोक्यों के तीन कतारे हैं और उत्तर की एक गली में बेल गाडियों के प्रयों के सख्षय भी मिले हैं यानि की बेल गाडियां जो थी वह मालकी डुलाई के लिए काम में ली जाती रही होंगी और पत्थर और तांबे की बहुतायत यहां पर थी परंतु लोहा नहीं था सूती कपड़ा 3000 इसापूरु का है जो जॉर्डन में मिला मोहन जोड़ों में रंगाई भी होती थी दक्षिर में 20 खंबों वाला एक हौल है जो शायद रज्य सची वाले सभाभवन या सामुदाई किंद्र रहा होगा यानि कि यहां पर राजा की सभाएं हुआ करती होंगी गड़ की चार दिवारी की बाहर नीचा नगर था खुदाई की प्रक्रिया में टीलों का आकार घट गया था यानि कुछ टीले तूट फूट गए थी पूरब की बस्ती रसोईयों की बस्ती है इसमें बड़े घार चोड़ी सड़कें तथा जादा कुए पाए जाते हैं दीके जी हलके के घरों की दिवारें उंची और मोटी हैं यहां शायद दो मुंजले मकान भी होंगे ऐसा माना जाता है सभी पकी हुई इंटों से बने हुए थे और इंटे भी एक याकार की है यहां घरों में केवल प्रवीश्टवार हैं खेडकें नहीं हैं यानि केवल दर्वाजे हैं, विंडोज नहीं हैं, बड़े घरों के भीतर आंगन के चारों तरफ बने हुए कमरों में खिड किया हैं, यानि जो बड़े घर हैं, उनमें खिड कियां भी हैं, घर छोटे बड़े सभी प्रकार के हैं, सभी घर एक ही कतार में बने हुए हैं तथा अधिकतर का आकार 30 गुणा 30 फिट का है 32 फिट के घर हैं लेखक बड़े घरों में भी छोटे कमरे देखकर हैरान है इसका कारण आबादी बढ़ना तथा निचली मंजिल पर नोकरों का निवास हो सकता है सीडियां शायद लकडी की रही होंगी उपरी मंजिल पर लकडी की साज सज्जा की जाती होगी तेज हवा बह रही थी हर जगे लेखक को साइशाई की ध्वनी सुनाई दे रही थी यहां सब खंडर हैं नहीं हैं लेकिन घर एक नक्षा ही नहीं होता हर घर का एक संसकार में आकार होता है किसी भी घर समय एक अपराद बोध भी होता था लेखक को यहां राजस्थान वे सिंद गुजरात के घर याद आ गए यहां बाजरे और जवार की खेती हजार सालों से होती है मोहन जोदरो के घरों में टहलते वे उसे जैसल मेर के गाउं कुलधरा की भी याद आई जहां पर अभी बिल्कुल सुनसान हो चुका है कुलधरा गाउं को अपने देखा भी होगा सुना भी होगा जहां पर बिल्कुल भी लोग नहीं रहते हैं और काफी पुराना गाउं है यह पीले पत्थर के घरों वाला एक खुबसूरत घर है यह घर है पर अंतु लोग नहीं है देड़ सो साल पहले राजा से तक्रार होने पर गाउं का हर सदेशे अपना घर छोड़ करके चला गया था मेजवान ने अजायब घर के बारे में बताया अजायब घर छोटा है समान भी ज़्यादा नहीं है अधिकतर चीजें कराची लहोर दिल्ली और लंदन से लाई गरी है मोहन जोड़ो से ही पचास जार से ज़्यादा चीजें मिली है यहाँ पर काला पड़ गया गेहूं तामबे और कांसे के बारतन मोहरे वाध्ये और चाक पर बने हुए मृत भांड यानी मिट्टी के घड़े चोपड की गोडियां दिये माप तोल के पत्थर तामबे का आईना मिट्टी की बैल गाड़ी दो पाटों वाली चक्की कंगी पत्थर की ओजार और सोने के गैने आदी मिले नेश्ट पेरेग्राफ पे आजाते हैं अत्या अनेक रहश्य अभी तक सामने नहीं आये हैं सिंदुखाटी की लोग कला प्रिय थे यानि कि वह कला को प्रेम करते थे पास्तु कला है कला प्रियता धातु और पत्थर की मूर्तियां बनाना मिट्टी के भांड बनाना और उन पर चित्र कारी करना चित्रों में मनुष्य है पेड़ पोधे पसुपक्षियां आधी बनाए गए थे आकरतियों में खिलोने सुघड अक्षरों से सिद्धोता है कि उनको सुंदर्य बोध भी था सुंदर्ता का ज्यान भी था आज छापे वाला कपड़ा अजरक सिंध की खास पहचान है यहां हाथी दात पे तामबे के सुवे भी मिले हैं जो शायद दरियां बनाने के काम आया करते थे अब मोहन जोड़ों में खुदाई बंद कर दी गई है क्योंकि सिंधु के पानी के रिसाव से शार और दलदल की समश्या पैदा हो गई है अब इन खंडरों को बचा कर रखना ही बड़ी चुनोती है यहां पर शब्दार्थ आप देख सकते हो शब्दार्थ में आपको अच्छे से समझ आएगा प्रेश्ण उतर देख करके आप अपने नोट्स बना सकते हो सिंदू घर्टी सब्दार्थ उसका संदर ये बोध है जो राज पोशित या धर्म पोशित ना होकर समाज पोशित था ऐसा क्यों कहा गया है इसमें आप यह देखिए इसका उत्तर सार आपको मिल जाएगा पिर ये प्रेश्ण आता है कि पुरातत्व के किन चीनों के आधार पर आप ये कह सकते हैं कि सिंदू सब्दार्थ ताकत से शाशित होने की अपेक्षा समझ से अनुशाशित सब्दार्थ थी इसका भी उत्तर यहाँ पर आपको मिल जाएगा सारे प्रेश्णों के उत्तर जो हैं आप इन्हें अपनी नोट बुक में नोट डाउन करके नोट्स बना सकते हो यहाँ पर आप देखिए तूटे फूटे खंडर सब्दार्थ और संस्कृति के इतिहास के साथ साथ धड़कती जिंद्गियों के अंच्वे समयों का भी दस्तावेज होते हैं इस कथन का भाव सपष्ट कीजिए बोधात्मक प्रिश्णों में भी आप देख सकते हो अजायब घर में रखे सिंदू सब्वेता के पुदा तत्व के अवशेशों से किसका महत्व सीध होता है कला का या ताकत का मोहन जोड़ों की बड़ी बस्ती पर टिपड़ी कीजिए ये भी प्रिश्ण है ये सारे प्रिश्ण भी आप अपनी कॉपी में नोट करके लिख सकते हो नोट्स बना सकते हो उसके बाद निबंदात्मक प्रिश्ण आ जाते हैं झाल